माफ नहीं हुआ, माफ नहीं हुआ, माफ नहीं हुआ। सही है कि नहीं? सही है तो ताली बजाओ। माफ नहीं हुआ, माफ नहीं हुआ, माफ नहीं हुआ। एक एक गांव के चौपाल पर तो इनको जवाब आपको इनकी ही शैली में देनी होगी।
पंद्रह लाख कहाँ है?
तैयार हो? और अगले बार कोई आएगा और आपको कान में बोलेगा माफ नहीं हुआ, माफ नहीं हुआ, माफ नहीं हुआ, आप कह देना उनके कान में उसी तरीके से पंद्रह लाख का क्या हुआ।
पंद्रह लाख कहाँ है? पंद्रह लाख का क्या हुआ? महाराज scindia, महाराज scindia, महाराज scindia, महाराज scindia, महाराज scindia,
एक नंबर के झूठे मुखौटेबाज, अपने आप कुछ कर नहीं पाते, दूसरे के कराई पर पानी फेरने पे लगते हैं। ये क्या देश बनाएंगे? कह देना उनको अगले बार जब आपके घर में आए, sihora में jyotiraditya scindia आया था, जिसने किसानों की लड़ाई लड़ी। जब मंदसौर में गोलियां चलाई गई मेरे अन्नदाता के छाती पर, bhopal में बैठकर तीन दिन तीन रात मैंने सत्याग्रह किया था।
महाराज scindia, महाराज scindia, महाराज scindia,
सोया था, आग पे सोकर मटके से पानी मैंने पी थी, क्योंकि शपथ मैंने खाई थी कि जब तक भाजपा को बोरी बिस्तर बांधकर मध्य प्रदेश से रवाना न करूं, मैं फूल की माला नहीं लूंगा।
महाराज scindia, महाराज scindia, महाराज scindia,
बोल लेना इन भाजपाइयों को कि jyotiraditya scindia ने आश्वासन दिया है कि चुनाव आचार संहिता उठने के बाद पचपन लाख में से एक भी किसान नहीं बचेगा जिसका दो लाख तक ऋण होगा, जिसका ऋण माफ नहीं होगा।
महाराज scindia, महाराज scindia.
सुन लो शिवराज सिंह जी, मोदी जी, scindia परिवार का वचन है, जान जाए, और इन भाजपाइयों का सोच है कि वचन जाए पर जान न जाए। ये तो scindia परिवार की मातृभूमि रही है।
मेरी दादी पूर्व राजमाता साहब का जन्म ये sagar में हुआ है। तो आप लोगों के साथ, sagar के साथ, सुर्खी के साथ मेरे पूज्य पिताजी का, मेरा आने वाले समय में भी scindia परिवार का कोई राजनीतिक रिश्ता नहीं है, एक पारिवारिक रिश्ता है, एक हृदय का रिश्ता है, एक खून का रिश्ता है। और जहां तक सुर्खी और sihora की बात है, मैं दाद देता हूं आप लोगों को कि ये सुर्खी क्षेत्र ने एक ऐसे जनसेवक को जन्म दिया, प्रोत्साहन दिया, उसे आगे बढ़ाया। जो बीज आप लोग ने ही बोया था वो आज वट वृक्ष के रूप में आप लोग।
जन सैलाब।
प्रभु सिंह ठाकुर जी इस बार congress पार्टी के प्रत्याशी हैं loksabha में, लेकिन इनका इतिहास देखो। और इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, क्योंकि क्षेत्र का भविष्य, प्रदेश का भविष्य और देश का भविष्य का निर्माण कोई नेता नहीं करता, क्षेत्र की जनता, प्रदेश की जनता और देश की जनता करती है।
महाराज scindia,
किसान परेशान, मेरा मध्य प्रदेश का नौजवान बेरोजगार, डर डर की ठोकरें खा रहा है। हर मां, हर बाप अपने बच्चों की पढ़ाई में निवेश करता है ताकि उनका भविष्य वर्तमान से ज्यादा सुरक्षित और सुंदर हो पाए।
और आज मेरे नौजवान साथी अपने कॉलेज के सर्टिफिकेट लेकर दर दर के ठोकरे खा रहे हैं। शिवराज जी और मोदी जी के बीच में इन्होंने नौजवानों के साक्षरता के सर्टिफिकेट को उनकी बेरोजगारी के सर्टिफिकेट में तब्दील करके छोड़ दिया।
चलो हमारी आईडी।
कहते थे ये लाएंगे हम अवसरों का भंडार, लेकिन पांच साल वहां और पंद्रह साल यहां लेके आए ये पान और पकौड़े की सरकार। चपरासी के पद के लिए एक लाख आवेदन एक सौ पचास पदों के लिए,
अब खड़े पटेल साहब बैठ।
और वो भी पी एच डी का स्टूडेंट, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट। क्या ये भविष्य होगा मेरे नौजवानों का? इसलिए राहुल गांधी ने कहा है सरकार congress की बनेगी, चौंतीस लाख सरकारी पदों को नौजवानों से भरा जाएगा पूरे देश के अंदर। औद्योगिकरण की नीति हम लाएंगे। कमलनाथ जी ने कहा है कि हर नौजवान को जो बेरोजगार युवा है उसको चार हजार रुपया प्रति माह सौ दिन का रोजगार दिया जाएगा, तेरह हजार रुपया प्रति वर्ष दिया जाएगा।
महाराज scindia,
ओ अम्मा लाल घूंघट वाली,
महाराज scindia.
लगाओ ताली एक बार। अब मेरे मीडिया के भाई बोल रहे हैं scindia जी के लिए तालियां कम बजी। तालियां क्यों कम बजी वो भी मैं बता दूं। दो दिन सरकार बनने के बाद ये कैबिनेट के मंत्री बैठे हुए हैं यहां, दो दिन के अंदर राहुल गांधी के आदेश पर मध्य प्रदेश के पचपन लाख किसानों का चालीस हजार करोड़ रुपया का ऋण माफ किया गया।
एक मिनट पकड़ गया।
पहले दो महीने भाजपा चुप, मुंह बंद। जो उन्होंने पंद्रह साल में नहीं किया वो राहुल गांधी ने दो दिन में करा के दे दिया।
कितने लोग देख रहे हैं तुम्हारे? कितने देख रहे हैं? तीन लोग। तो क्या हो गया?
आचार संहिता लग गई,
गोल्ड मेडल मिलेगा एक सौ साठ।
निकले सब भाजपाई। और इनकी जो आदत है, आमने सामने नहीं बोलेंगे, खुसर पुसर। सही है कि नहीं? सही है तो अच्छे से ताली बजाओ। कान में खुसर पुरस पुसर, एक एक गांव के चौपाल पर, एक एक घर के अंदर क्या चुनाव आचार संहिता लगते ही शुरू हो गए। इनकी आदत इनको सिखाई जाती है बचपन से, क्या? झूठ बोलो, जोर से बोलो और बार बार बोलो। पांच साल पहले एक बड़ा आदमी आए थे sagar वोट मांगने के लिए। पांच साल sagar ने उनकी नामो निशान नहीं देखा, विकास और प्रगति नहीं देखी। आज पांच साल गुजर गए, दोबारा चुनाव की स्थिति आ गई तो सारे भाजपा के लोग जैसे बिल में से निकलते हैं ना, निकलने शुरू हो गए। कहा था इन्होंने चुनाव के समय में दो हज़ार चौदह में, हम अच्छे दिन लाएंगे, सबका साथ सबका विकास। अभी प्रदीप जी ने मुझे दिखाया था वीडियो, सरकार में आते ही ऋण माफ होगा हर किसान का। पंद्रह साल यहां की सरकार, पांच साल वहां की सरकार, दोनों ने किसानों का सत्यानाश करके छोड़ दिया है। इधर है शिवराज जी,
फेंकू फेंकू
उधर है मोदी जी,
मोदी
और दोनों सबसे बड़े ढोंगी जी। एक के ऊपर एक जुमले। कहा था लागत का दाम आधा करेंगे, समर्थन मूल्य दुगना करके रखेंगे। पांच साल में लागत का दाम दुगना हो गया और समर्थन मूल्य।
आधा।
हमने कहा था कि हमारी सरकार बनाओ, किसानों के साथ हम न्याय करवाएंगे। जो किसानों की ट्रैक्टर ट्रॉली की लाइन लगती थी मंडी में, आठ आठ दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन तुलाई नहीं होती थी। दिन भर किसान ट्रैक्टर के ऊपर, रात भर किसान ट्रैक्टर के
नीचे,
याद है ना? और भुगतान महीना भर, छह छह महीने तक राशि नहीं मिलती थी किसान को। बताओ सही है कि नहीं?
सही है। चेक की चटनी बनावे दे देते।
छह छह महीने। आज हमारी सरकार आए हुए दो महीने नहीं हुए, किसान की तुलाई हो रही है और नगद राशि खाते के अंदर चार दिन के अंदर किसान के खाते में डाला जा रहा है। किसान परेशान, मेरा मध्य प्रदेश का नौजवान बेरोजगार, दर दर की ठोकरें खा रहा है। हर मां, हर बाप अपने बच्चों की पढ़ाई में निवेश करता है ताकि उनका भविष्य वर्तमान से ज्यादा सुरक्षित और सुंदर हो पाए। और आज मेरे नौजवान साथी अपने कॉलेज के सर्टिफिकेट लेकर दर दर के ठोकरे खा रहे हैं। शिवराज जी और मोदी जी के बीच में इन्होंने नौजवानों के साक्षरता के सर्टिफिकेट को उनकी बेरोजगारी के सर्टिफिकेट में तब्दील करके छोड़ दिया। कहते थे ये लाएंगे हम अवसरों का भंडार, लेकिन पांच साल वहां और पंद्रह साल यहां लेके आए ये पान और पकौड़े की सरकार। चपरासी के पद के लिए एक लाख आवेदन एक सौ पचास पदों के लिए, और वो भी पी एच डी का स्टूडेंट, पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट। क्या ये भविष्य होगा मेरे नौजवानों का? इसलिए राहुल गांधी ने कहा है सरकार congress की बनेगी, चौंतीस लाख सरकारी पदों को नौजवानों से भरा जाएगा पूरे देश के अंदर। औद्योगिकरण की नीति हम लाएंगे, कमलनाथ जी ने कहा है कि हर नौजवान को, जो बेरोजगार युवा है, उसको चार हजार रुपया प्रति माह सौ दिन का रोजगार दिया जाएगा, तेरह हजार रुपया प्रति वर्ष दिया जाएगा। गब्बर सिंह टैक्स, किसान बेहाल, नौजवान बेहाल, व्यापारी बेहाल, भाजपा के नेता मालामाल। ये कहते हैं कि चौकीदार हैं। अरे मध्य प्रदेश के खेत में आके देखो क्या हाल हो रहा है। आवारा पशुओं के आधार पर किसान का फसल नष्ट हो रहा है। दिन भर मेरी महिलाएं खेत पर चौकीदारी कर रही हैं, रात भर मेरा किसान खेत पर चौकीदारी कर रहा है। और देश का चौकीदार तो पूरे विश्व का चौरासी देशों का भ्रमण करके नेताओं को झप्पी दे रहा है।
वापिस कर दो। ठीक ठीक।
मैंने कहा था संसद में, बहुत देखा आपने बर्लिन को, बहुत देखा आपने टोक्यो को, बहुत देखा आपने लंदन को, बहुत देखा आपने बर्लिन को, बहुत देखा आपने टोक्यो को, कब देखोगे आप मेरे देश के किसान को? मुझे आप बताओ, आप सबके हाथ में डब्बा है, आप सबके हाथ में टीवी है, मुझे आप बताओ, पांच साल में अठारह सौ पैंतीस दिनों में क्या मेरे देश का प्रधानमंत्री क्या एक किसान के घर में पहुंचा है? क्या एक गरीब के कुटिया में पहुंचा है? क्या एक शहीद के घर में पहुंचकर उसकी पत्नी को ढाढ़स पहुंचाया है? अरे देश का चौकीदार को तो देश की जनता की ढाढ़स बढ़ाने की जिम्मेदारी होती है मेरे भाई और बहनों। और ये लोग राष्ट्रवाद की बात करते हैं। किसान पस्त, नौजवान बेरोजगार, महिला असुरक्षित, तो लाओ मंदिर का मुद्दा, लाओ राष्ट्रवाद का मुद्दा। अगर कोई व्यक्ति इनके साथ सहमत न हो तो देशद्रोही बन जाए।
विचारों का आदान प्रदान प्रजातंत्र के लिए अनिवार्य है। मतभेद होना प्रजातंत्र में अनिवार्य है। मतभेद होने चाहिए, मनभेद नहीं होना चाहिए। ये राष्ट्रवाद की बात करते हैं जिनके कार्यकाल में संसद पर हमला हुआ, जिनके कार्यकाल में विश्व का सबसे बड़ा आतंकी मसूद अजहर को इनकी सरकार ने सरकार के प्लेन में भाजपा के विदेश मंत्री के साथ बैठाकर मेहमान नवाजी करके अफगानिस्तान ले गए उसको छोड़ने के लिए। ये राष्ट्रवाद का प्रमाण हमको देंगे? अरे राष्ट्रवाद का प्रमाण लेना है तो इंदिरा गांधी से लो, जिसने पाकिस्तान के दो टुकड़े करके छोड़ दिए थे। तो आज मैं आपको आह्वान करने आया हूं, ये मत समझना कि ये साधारण चुनाव है। ये चुनाव sagar का भविष्य नहीं बदलेगी, यह चुनाव मध्य प्रदेश का भविष्य नहीं बदलेगी, यह चुनाव हमारे देश की भविष्य को बदलने वाला चुनाव है। और आपको तय करना है कि आप सत्य के रास्ते पे चलना चाहते हो, वो सत्य जो ऋण माफ की बात की करा के दिलवाई, या आप मिथ्या की बात पे चलना चाहते हो, जुमलेबाज सरकार की रास्ते पे चलना चाहते हो, तो ये परीक्षा congress की नहीं है मेरे भाई और बहनों, ये परीक्षा आपकी है, मेरी सुर्खी की जनता की है, मेरी sagar की जनता की है कि आप सत्य के रास्ते पे चलोगे या मिथ्या के रास्ते पे चलोगे। और मैं विश्वास रखता हूं महात्मा गांधी जी की सोच पर कि सत्य परेशान हो सकता है, लेकिन सत्य कभी भी पराजित नहीं हो सकता।
पराजित नहीं।
आपने कहा था ऋण माफ, हमने किया। आपने कहा था बिजली बिल,
हाफ।
बोलो बिजली बिल,
हाफ।
आपने कहा ऋण माफ, आपने कहा बिजली बिल हाफ।
अब मेरा हक होता है कुछ मांगने का,
भाजपा साहब
होता है कि नहीं? तो ऋण माफ, बिजली बिल हाफ, भाजपा का सुपड़ा।
साहब, महाराज scindia, महाराज scindia.
आज आपके सामने खड़े हैं, इनको आप अपना पूरा आशीर्वाद प्रदान करो ताकि congress का झंडा, sagar का झंडा संसद में ये बुलंद करके रखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।